Hello friends, welcome to my channel PCS with Chauhan. तो दोस्तों मेरा नाम है किरत चौहान और यहाँ हम लोग कर रहे हैं Ghatna Chakra की जो सामान्य भूगोल की बुक है वो, इसमें हमारा जो पार्ट चल रहा है वो है विश्व का भूगोल यानी कि World Geography. अभी जो हम करेंगे वो Chapter-9 करेंगे जो कि है घाटियाँ, इंग्लिश में इसको बोलते हैं Valleys. ठीक है, अगर आपको आ, मेरी वीडियोस पसंद आती हैं दोस्तों तो प्लीज़ लाइक करिएगा, कमेंट करके जरूर बताइएगा कि कैसे लगे एंड शेयर करिएगा अपने दोस्तों में अगर आपको पसंद आए तो। एंड चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिएगा। चलिए फिर सबसे पहले हम लोग एक और बात कर लेते हैं गाइस, अगर Ghatna Chakra के अन्य व्यू अन्य सब्जेक्ट की भी वीडियोस आप देखना चाहते हैं तो आप मेरे चैनल की प्लेलिस्ट में जाएंगे तो आपको देखिए कौन-कौन सी मिल जाएगी। एक देखिए यूपी स्पेशल आपको मिल जाएगी, दृष्टि Ghatna Chakra भी हम करा चुके हैं, World Geography देखिए चल रही है हमारी, ठीक है, और एक्सप्लेन किया हुआ है, और जनरल हिंदी भी मिल जाएगी आपको, पॉलिटी की भी मिल जाएगी, Indian Geography आपको मिल जाएगी यहाँ पे, और उसके बाद है मॉडर्न हिस्ट्री ऑफ इंडिया आप कर सकते हैं, एंशिएंट हिस्ट्री कर सकते हैं, फिजिक्स कर सकते हैं, सब दो हज़ार बीस इक्कीस की, सॉरी दो हज़ार इक्कीस बाईस की बुक्स हैं। बाईस देखिए अभी आया है, तो जो मैंने अभी लास्ट ईयर ही सारी अपलोड करी हैं, 2021 की हैं, थोड़े बहुत अपडेट होंगे वो हम चेंज करवा देंगे। ठीक है गाइस, तो अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो जरूर देखिएगा एंड लाइक जरूर करिएगा। चलिए फिर स्टार्ट करने से पहले गाइस देख लेते हैं हम लोग जो सिलेबस है हमारा फिलहाल। तो Chapter-1 हम ब्रह्मांड कर चुके हैं, Chapter-2 कर चुके हैं, 3 4 5 6 7 तक कर चुके हैं। अभी जो हम करेंगे Chapter-8 करेंगे और बाकी के भी चैप्टर आप लोग देख सकते हैं दोस्तों कि हमें आगे कौन कौन से चैप्टर करने हैं। ठीक है, अभी थोड़ी सी मेरी स्पीड बहुत कम है वीडियोज़ डालने की गाइज। एक्चुअली क्या है कि uh, अभी क्या है मेरा एक बेबी हुआ है तो उनकी वजह से जो है थोड़ा सा टाइम कम मिल पा रहा है, uh, नहीं मिल पा रहा है, थोड़ा सा बिजी हो गए। लेकिन हाँ मेरी कोशिश रहती है कि हर दिन मैं एक, एक चैप्टर तो अपलोड कर ही दूँ। चलिए फिर हम यहाँ पे बात करने जा रहे हैं घाटियों की, ठीक है, और कहीं पे कोई मैप दिखाना होगा तो हम आपको दिखा देंगे, ठीक है, जहाँ ज़रूरत पड़ेगी। अब देखिए यहाँ पे क्या लिखा है, धरातल पर मैदानों, पठारों, पर्वतों के बीच भू हलचल, नदियों, हिमानी द्वारा निर्मित अवतलित स्थलों को हम क्या बोलते हैं, घाटी बोलते हैं, यानी कि वैली बोलते हैं। हाँ ठीक है, तो कहाँ मिलेंगे आपको, मैदान, पठार और पर्वतों के बीच, राइट। किस वजह से मिलेंगी ये भी देख लीजिए आप, भू हलचल, नदियों या हिमानी के द्वारा। अब इसने कहा रिफ्ट वैली का जो है विकास तब तक होता है जब दो भ्रंश रेखाओं के बीच का चट्टानी स्तंभ नीचे की ओर धंस जाता है। ठीक है, तो ये कैसे, जैसे ये है आपका कुछ ऐसे करके नीचे की तरफ धंस जाए, राइट। तो दो भ्रंश रेखाओं के बीच का जो स्तंभ है वो नीचे की तरफ क्या होता है, धंस जाता है। रिफ्ट घाटियाँ या रिफ्ट वैली लंबी होती हैं, संकरी यानी कि पतली होती हैं और गहरी होती हैं। ठीक है, कुछ इस तरह से आगे बढ़ते हैं। अब इसने कहा कि अमेरिका के कैलिफोर्निया स्थित कौन सी है, मृत घाटी। आइए मृत घाटी भी क्या है, रिफ्ट वैली का उदाहरण है। तो गाइस यहाँ पे हम लोग पता है क्या करेंगे, अब मैप देखते हैं।
तो दोस्तों यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कि नॉर्थ अमेरिका का मैप है, फिजिकल मैप है, ठीक है। थोड़ा सा इसको करते हैं जूम और देखते हैं रिफ्ट वैली कहाँ पे है, ठीक है। जब आप इस साइड कहीं आते हैं ना, कैलिफोर्निया की साइड यहाँ पे, तो गाइस जब इसको यहाँ पे आप इसको थोड़ा सा करेंगे जूम तो देखिए अब इसे थोड़ा सा पास लाते हैं, तो यहाँ पे देखिए आपको मिलेगा रिफ्ट वैली। कहाँ, ये देखिए, सॉरी मृत घाटी। मृत घाटी का मतलब होता है red valley, right, death valley, sorry guys, sorry death valley होता है, ठीक है। तो इसमें क्या लिखा है कि शैतान का golf course, devil's golf course नाम से प्रसिद्ध मृत्यु की घाटी संयुक्त राष्ट्र, संयुक्त राज्य अमेरिका मोजावे रेगिस्तान में डेथ वैली नेशनल पार्क में स्थित है। तो अभी हम देख चुके हैं कहाँ पे। अब इसने कहा मृत्यु की घाटी यानी कि डेथ वैली की तली पर नमक का बड़ा ढेर है। ओके, बड़ा बड़ा ढेर है। अब इसने लिखा है होलोसीन युग में यहाँ तीस फीट गहरा जल था, ठीक है, लेकिन कालांतर में झील सूखने से पानी में घुला नमक इसकी तली में अवशेष रह गया। मतलब अच्छा खासा जल था, उसमें नमक भी था, अब क्या पानी तो सूख गया, बचा क्या नमक। अब इसने कहा मृत घाटी यूएसए का सबसे निम्नतम यानी कि माइनस एट्टी सिक्स मीटर तथा पश्चिमी गोलार्ध में अर्जेंटीना के ला लागुना डेल कार्बन के बाद दूसरे दूसरा जो है निम्नतम स्थल है, ठीक है। तो गाइस इसमें लिखा है यहाँ जो है गर्मियों के दिनों में जो यहाँ का तापमान यानी कि टेम्परेचर है वो 56.7 डिग्री सेल्सियस होता है। यूएसए की सबसे गर्म और शुष्कतम घाटी है यही डेथ वैली, ठीक है। अब लिखा है इसे जो है अधिकतम उष्णता के लिए जाना जाता है। इसे हाल ही में विश्व का सबसे गर्म स्थल यानी वायु के तापमान की दृष्टि से भी घोषित किया गया है। किसे? डेथ वैली यूएसए कैलिफोर्निया में। अब लिखा है यहाँ पे पंजशीर घाटी अफगानिस्तान के पंजशीर प्रांत में काबुल के उत्तर में स्थित है। कौन सी घाटी की बात करें हम? पंजशीर घाटी। तो गाइस पंजशीर घाटी कहाँ? अफगानिस्तान में मिल जाएगी, काबुल के उत्तर में स्थित है। ये घाटी जो है पंजशीर नदी से घिरी हुई है। सोवियत युद्ध के समय ये घाटी मुख्य युद्ध स्थल थी, ठीक है। अब देखिएगा इस जो मेरे पास फिलहाल जो ये एटलस है उसमें ना अफगानिस्तान तो आपको पता ही है भारत के ऊपर इस साइड पे है, ठीक है। अगर ये भारत है आपका तो भारत के इधर ऊपर की साइड पे है, वहीं पे है पंजशीर घाटी, ठीक है। अब ये आ, तो मैप में इस फिलहाल लिखा नहीं है तो मैं आपको मैप नहीं दिखा रही हूँ, ठीक है। तो इसने कहा कि अंटार्कटिका स्थित कौन सी टेलर घाटी की खोज रॉबर्ट फाल्कन स्कॉट ने की थी। उन्होंने इसे जो है मृत्यु की घाटी की संज्ञा दी थी।
चलिए आगे बढ़ते हैं। अब लिखा है विश्व की प्रमुख घाटियों की अवस्थिति इस प्रकार है। चलिए आइए देख लेते हैं। तो एक लिखा है यहाँ पे लॉयर घाटी, कहाँ पे है? फ्रांस में है। और चलिए फ्रांस में तो गाइस चलिए आइए देख लेते हैं, फिर मैप में भी देख लेते हैं। तो गाइस यहाँ पे जो ये मैप है ना, ये हमारा है यूरोप का, राइट। तो जो ये ये यूरोप का मैप है, जब आप इसको जूम करते हैं तो हम फ्रांस पहुंचते हैं। देखिए यहाँ पे लिखा है फ्रांस, ठीक है। अब फ्रांस में आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे एक रिवर है जिसका नाम है लॉयर रिवर। ये देखिए यहाँ पे लिखा है, मैंने इंग्लिश मैंने ना थोड़ा सा उसे डार्क कर दिया, तो ये है। तो यहीं पे इसकी घाटी मिल जाएगी। कौन सी घाटी की बात कर रहे हैं हम यहाँ पे? लॉयर घाटी की बात करें। चलिए दूसरी घाटी यहाँ पे कौन सी बात कर रही है? बादा घाटी इंडोनेशिया में है। नेक्स्ट यहाँ पे लिखा है चितवन घाटी जो कि है नेपाल में। गई आप लोग मैप में देख लीजिएगा क्योंकि इसमें टाइम बहुत लग रहा है। चलिए उसके बाद हम बात करेंगे रैबिट घाटी की, यानी कि रैबिट वैली यूएसए में मिलेगी आपको। ब्लैकवुड घाटी आपको ऑस्ट्रेलिया में मिल जाएगी। और आगे देख लेते हैं और कौन कौन सी है। इसमें लिखा है सेक्रेट घाटी पेरू में मिल जाएगी, पेरू आपको मिलेगा साउथ अमेरिका में, ठीक है। चुंबी घाटी आपको भारत, भूटान एंड तिब्बत इनकी सीमा पे मिल जाएगी। एंड काठमांडू घाटी तो सिंपल है, नेपाल में मिलेगी। फिर स्वात घाटी कहाँ मिलेगी आपको? पाकिस्तान में। और किंग घाटी मिलेगी ऑस्ट्रेलिया में। चलिए आगे बढ़ जाते हैं। अच्छा और भी है, तो यहाँ लिखा है हम्बर घाटी कनाडा में मिलेगी, नॉर्थ अमेरिका। फिर है प्लीजेंट घाटी यूएसए में मिलेगी, नॉर्थ अमेरिका में। फिर है पो घाटी, ये इटली में मिलेगी, ये इटली कहाँ पे गाइस? यूरोप में है, ठीक है। फिर है वॉल्गन घाटी ऑस्ट्रेलिया में मिलेगी आपको, और ग्रैंड घाटी यूएसए में मिलेगी, और एब्रो घाटी स्पेन में मिलेगी, और स्पेन कहाँ है आपका? यूरोप में है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ लिखा है सिलिकॉन वैली यूएसए के उत्तरी कैलिफोर्निया में सैन फ्रांसिस्को खाड़ी के दक्षिण भाग पर स्थित है। चलिए ये तो देख सकते हैं। तो गाइस ये रहा आपका नॉर्थ अमेरिका, ठीक है। नॉर्थ अमेरिका को जब हम थोड़ा सा यहाँ पे इस साइड देखेंगे ना, यहाँ इस साइड, तो यहाँ देखिए आपको मिलेगा सैन फ्रांसिस्को। देखिए यहाँ कहीं मिल जाएगा आपको सैन फ्रांसिस्को, ठीक है। ये रहा आपका सैन फ्रांसिस्को, ठीक है। यहीं की ये बात कर रहा है सैन फ्रांसिस्को की, ठीक है। तो यहीं पे सैन फ्रांसिस्को को, यहीं पे क्या है आपकी सिलिकॉन वैली है, ठीक है, सिलिकॉन वैली। तो इसे जो है वृहद स्तर पर कंप्यूटर चिप, देखिए जो चिप होती है ना कंप्यूटर की, वो सिलिकॉन की बनी होती है, तो इसीलिए इसको बोल दिया यहाँ पे सिलिकॉन चिप के, के उत्पादन क्षेत्र के रूप में जाना जाता है सैन फ्रांसिस्को को। तो इसीलिए सिलिकॉन चिप देखिए आपकी कंप्यूटर में लगती है, और इसीलिए इसको क्या बोलते हैं, सिलिकॉन वैली भी कहते हैं, ठीक है। इसमें लिखा है ग्रेट आर्टिजन बेसिन, ठीक है। यह ऑस्ट्रेलिया के शुष्क और आर्द्र शुष्क क्षेत्र में ग्रेट डिवीजन रेंज और जो है मध्यवर्ती उच्च भूमि के मध्य विस्तृत विश्व की बृहत्तम भूमिगत जल बेसिनों में से एक है। तो गाइस ये देखिए, ये है हमारे पास ऑस्ट्रेलिया, और आप इसमें बहुत साफ साफ देख पा रहे होंगे गेट ग्रेट आर्टिजन बेसिन, ठीक है।
तो ये किस किस के बीच में इसने बोला? एक तो बोला ग्रेट डिवाइडिंग रेंज और क्या है मध्यवर्ती उच्च भूमि। चलिए फिर आगे बढ़ जाते हैं। इसने कहा है कि इस जो बेसिन है, ये जो बेसिन है ना, इसका कुल क्षेत्रफल कितना लिखा है? सत्रह लाख ग्यारह हज़ार वर्ग किलोमीटर है। ऑस्ट्रेलिया के लगभग वन फिफ्थ भाग पर फैली इस बेसिन का निर्माण सौ से एक सौ पचास, सॉरी, सौ से दो सौ पचास मिलियन वर्ष पहले हुआ था। ठीक है, तो अच्छा खासा जो पार्ट है वो इसका है ऑस्ट्रेलिया में। अब इसने लिखा है वृहद बेसिन यानी कि ग्रेट बेसिन। यूएसए के विशाल ग्रेट बेसिन मरुस्थल में स्थित एक क्या है, जल विभाजक है जो रॉकी पर्वत श्रेणी और सिएरा निवादा के बीच स्थित है। तो अभी हम बात कर रहे हैं ग्रेट बेसिन यानी कि बृहद बेसिन की। तो गाइस यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे नॉर्थ अमेरिका, हमें पहुँचना कहाँ है, देखिए यहाँ पे ये है ग्रेट बेसिन आपका। ठीक है, अब इसे थोड़ा सा जूम कर दें हम। तो गाइस यहाँ पे देखिए आप देख पा रहे होंगे ग्रेट बेसिन ये रहा। ठीक है, तो ये रॉकीज माउंटेन इधर है और सिएरा नेवादा इधर है और इस इसके बीच में क्या है आपका ग्रेट बेसिन है, जैसा कि बुक में लिखा था। ठीक है, आगे बढ़ जाते हैं अब हम लोग। चलिए नेक्स्ट इसमें लिखा है कोलंबिया पठार इसके उत्तर में तथा मोजेव और सोनरन मरुस्थल इसके दक्षिण में स्थित है। तो गाइस मेरा जो बेटा है वो पीछे से देखिए आवाज़ आ रही होगी शायद आप लोगों को। ठीक है, तो इसने यहाँ कहा है को, जो कोलंबिया पठार है वो आपका उत्तर में है और मेजोव और जो है सोनरन जो है मरुस्थल इसके दक्षिण में स्थित है। तो गाइस देखिए यहाँ पे लिखा है ग्रेट बेसिन, दिख रहा होगा आपको ये। तो इसके उत्तर में इसने कहा कोलंबिया प्लेटियो, ये रहा आपका। ठीक है, और इसके दक्षिण में इसने दो डेजर्ट के नाम बताए, एक इसने बोला यहाँ पे मोजेव और एक इसने बोला यहाँ पे सोनरन डेजर्ट। ये दोनों डेजर्ट के नाम इसने बताए, मतलब मरुस्थल के। ठीक है, चलिए आगे बढ़ जाते हैं। यहाँ पे इसमें लिखा है कि राजाओं की घाटी या फिर वादी एल मुलुक मिस्र यानी कि इजिप्ट में स्थित है। ठीक है, इसकी अवस्थिति जो अक्षांश इसने दे रखा है और देशांतर दे रखा है तो 25 डिग्री 44 मिनट पे, और देशांतर की अगर बात करें तो ये नॉर्थ में सही है। और यहाँ पे अगर देशांतर की बात करें तो 32 डिग्री 36 पूर्वी देशांतर पर नील नदी के पश्चिमी किनारे पर स्थित है। तो गाइस इसमें भी चलिए देख लेते हैं, फिलहाल तो इसमें लिखा नहीं है कहाँ पे है वैली ऑफ किंग कहाँ पे। तो गाइस आप देख लीजिएगा, कुछ यहाँ आसपास मिल सकती है, यहाँ पे लिखा नहीं है फिलहाल। तो जब आप इसमें जो ये अक्षांश और देशांतर देखेंगे तो कुछ ये वाला साइड आएगा। ठीक है, देखिए ये नाइल रिवर बह रही है ऐसे करके ऐसे करके ये जा रही है। ठीक है, तो यहाँ पे कहीं पे मिल जाएगा। ठीक है, फिलहाल इस एटलस में नहीं लिखा है। तो आगे बढ़ जाते हैं हम लोग। अब इसने क्या आ, कहा है कि जो है कासर्ट प्रदेश में जब नदी एक विलयन छिद्र पर समाप्त हो जाती है, तब यहाँ स्थित जब एक लंबे समय तक रहती है तो सिंक के ऊपर, सिंक बिंदु के उद्गम की ओर नदी अपनी घाटी क्या है कास्टेड मैदान में अधिक नीचे आ, कर लेती है। इस अवस्था में नदी की जो घाटी का अंत है एक विलयन छिद्र पर हो जाता है और इस घाटी को हम क्या बोलते हैं, अंधी घाटी कहते हैं, ठीक है। चलिए आइए बढ़ते हैं आगे। इसे अब देखिए क्वेश्चन आंसर करते हैं तो इसे बंद कर देते हैं। अब क्वेश्चन आंसर जरा से ही है तो ये वीडियो भी फटाफट खत्म हो जाएगी। अब देखिए इसमें लिखा है संयुक्त राज्य अमेरिका के दक्षिण कैलिफोर्निया में स्थित मृत घाटी निम्नलिखित में से किसका उदाहरण है। तो वैसे अभी हमने पढ़ा किसका उदाहरण है, ये लिफ्ट रिफ्ट वैली का है, यानी कि रिफ्ट घाटी का उदाहरण है, ठीक है। तो ये हम मैप में देख चुके हैं, आप चाहे तो आ, वीडियो को पीछे करके देख सकते हैं। चलिए दूसरा इसने लिखा है शैतान का गोल्फ कोर्स, ये भी अभी पढ़ा हमने, डेविल गोल्फ कोर्स नाम से प्रसिद्ध मृत्यु की घाटी यानी कि डेथ वैली स्थित है। कहाँ पे है? कैलिफोर्निया में, यूएसए में है, ठीक है। कहाँ पे? यूएसए कैलिफोर्निया में, राइट। तो इसमें हाँ, अब इसने कहा है इस डेथ वैली यूएसए मोजावे रेगिस्तान में डेथ वैली नेशनल पार्क में स्थित है। मोजावे रेगिस्तान भी हम देख चुके हैं अभी। ये पार्क पूर्वी कैलिफोर्निया में स्थित है। कैलिफोर्निया हम लोग को पता है कहाँ है। अब मृत घाटी जानी जाती है इसकी अत्यधिक उष्णता के लिए, ठीक है, बहुत गर्म है ये। अब लिखा है मृत घाटी यूएसए के कैलिफोर्निया राज्य में स्थित है और गर्मियों के दिनों में यहाँ का जो टेम्परेचर है वो 56.7 डिग्री सेल्सियस हो जाता है और यूएसए की सबसे गर्म और शुष्कतम घाटी है। इससे अधिक मतलब इसे अधिक अत्यधिक सॉरी अत्यधिक उष्णता के लिए जाना जाता है। इस स्थल को विश्व का सबसे गर्म स्थल यानी कि वायु के तापमान की दृष्टि से भी घोषित किया गया है। चलिए आगे बढ़ जाते हैं। यूएसए की डेथ वैली अवस्थित है कैलिफोर्निया यूएसए में, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, इसमें लिखा है पंजशीर घाटी अवस्थित है, ये भी हम पढ़ चुके हैं, अफगानिस्तान में है, ठीक है। तो इसमें काबुल के उत्तर में स्थित है और ये घाटी जो है पंजशीर नदी से घिरी हुई है। तो गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ लिखा है यूएसए में जो है सिलिकॉन वैली वो कहाँ पे है। तो अभी हमने देखा था गाइस, यहाँ तो लिखा है, यहाँ लिखा है कैलिफोर्निया में। आइए कहानी भी देख लेते हैं। तो इसने कहा जो सिलिकॉन वैली है यूएसए के उत्तरी कैलिफोर्निया में, कहाँ पे? यहाँ पे गाइस, ये आप याद रखिएगा सैन फ्रांसिस्को की खाड़ी में, खाड़ी के जो है दक्षिण भाग पर स्थित है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है, कंप्यूटर चिप बनती है, कंप्यूटर चिप सिलिकॉन की बनती है, इसलिए इसको हमने बोल दिया सिलिकॉन वैली। अब इसमें लिखा है टेलर घाटी अवस्थित है नेक्स्ट क्वेश्चन में। तो ये टेलर घाटी कहाँ पे है? अंटार्कटिका में है, ठीक है। अंटार्कटिका आपको पता है कहाँ पे है, बिल्कुल ही नीचे की साइड है, साउथ पोल यानी कि दक्षिणी ध्रुव पर, ठीक है। अब इसने कहा अंटार्कटिका स्थित जो ये टेलर घाटी है यानी कि टेलर वैली की खोज रॉबर्ट फॉल्कन स्कॉट ने की थी और उन्होंने इसे मृत्यु की घाटी का नाम दिया था। इसमें लिखा है ग्रेट आर्टिजन बेसिन ऑस्ट्रेलिया में हमने देखा था, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ लिखा है ग्रेट आर्टिजन बेसिन ऑस्ट्रेलिया की शुष्क और अर्ध शुष्क क्षेत्र में ग्रेट डिवाइडिंग रेंज, ठीक है, और मध्यवर्ती उच्च भूमि के मध्य विस्तृत है। विश्व की बृहत्तम भूमिगत जल बेसिन में से एक है ये, ठीक है। इसमें लिखा है बृहत बेसिन अवस्थित है। तो वैसे ये कहाँ पे है? यूएसए में है, यानी कि ग्रेट बेसिन, ठीक है। तो यूएसए के विशाल ग्रेट बेसिन मरुस्थल में स्थित एक जल विभाजक है जो रॉकीज पर्वत श्रेणी और किसके सेरा नेवादा के बीच में स्थित है, ठीक है। अब है राजाओं की घाटी कहाँ पे? अभी हमने देखा इजिप्ट यानी कि मिस्र में देखा, ठीक है, या इसी को हम बोलते हैं वादी अल मुलुक, ठीक है। ये मिस्र में है, इजिप्ट में है। इसकी अवस्थिति ट्वेंटी फाइव फोर्टी फोर उत्तरी अक्षांश और thirty two degree thirty six minute पूर्वी देशांतर में नील नदी के पश्चिमी किनारे पर है। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसमें कहा अंधी घाटी पाई जाती है, कहा इसमें लिखा है कास्ट प्रदेश में पाई जाती है, ठीक है। तो एक और अच्छा पढ़ लेते हैं ये भी गाइस। तो इसमें लिखा है कास्ट प्रदेश में जब नदी एक विलयन छिद्र पर समाप्त हो जाती है तथा यह स्थिति जब एक लंबे समय तक रहती है तो सिंक के ऊपर नदी अपनी घाटी को कास्ट मैदान में अधिक नीचे कर लेती है और इस अवस्था में नदी की घाटी का अंत एक विलयन छिद्र पर हो जाता है। इस घाटी को हम क्या बोल देते हैं? अंधी घाटी बोलते हैं, ठीक है। अब लिखा है निम्नलिखित में से कौन सी स्थलाकृति जो है कास्ट क्षेत्र में पाई जाती है? तो गाइस कौन सी सिंक होल पाया जाता है, ठीक है। तो इस यहाँ पे देखिए सारे क्वेश्चंस तो हमने कर लिए, ठीक है। तो गाइस अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा एंड कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको वीडियो कैसी लगी एंड शेयर करिएगा अपने दोस्तों में अगर वीडियो अच्छी लगी हो। मेरा चैनल है PCS with Chauhan, guys मेरा नाम है कीरत चौहान, तो चैनल को प्लीज़ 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 सब्सक्राइब करिएगा।